Hello student, welcome to my youtube channel, Excellent Success Group तो student आज हम discuss करेंगे class 9 में chapter 13, surface area and volume का sport material question number 67 में दे रखा है A residential colony has a population 5400 and 60 liter of water is required per person यानि कि वहाँ पर कुल मिलागी 5400 लोग रहते हैं एक person को per day में 60 liter water की ज़रुत होती है for the effective utilization of rainwater वो ज़्यादा बहतर तरीके से rainwater का use कर सके a group of people decide to the water harvesting तो लोगों के समों ने सोचा कि हमें पाने की बचत करने चीए ठीक है they constructed water reservoir measuring 48 meter, 27 meter and 25 meter to collect the rainwater तो उन्होंने इस तरीके का एक cuboidical water tank बनाया जिसकी length, breath and height ये है for how many days the water of this tank sufficient during the rain height of water level is 5 meter अगर बारिश के दोरान वहाँ पर उस tank का पाने का जो level है वो 5 meter उचा है तो ये पानी कितने दिनों तक उन कोलोनी के लोगों के लिए sufficient होगा ये हमें सवाल में बताना है ठीक तो सबसे पहले में इसके अंदर पानी कितना sufficient पड़ा हुआ है वो हम निकालेंगे ठीक तो हमारा दे रखा है tank जिसकी length 48 meter लेनी है breath 27 meter लेनी है and height देको वैसे तो मैं 25 दे रखे लेकिन पानी सिरफ 5 meter उचा ही भरा हुआ है इतना ही भरा हुआ है तो height हम लेंगे 5 meter तो यहाँ पर लिखता हूँ मैं volume of tank याने किस में कितना पानी है तो L into B into H 48 into 27 into 5 इन तीनों को multiply कर देंगे इन दोनों को multiply कर देंगे तो 1296 into 5 5 से multiply कर दिया तो यहाँ 6480 meter cube यह तो meter में आया हम इसको convert करेंगे liter में तो 1 meter cube पानी बराबर होता है 1000 liter के ठीक है तो 6480 को multiply कर देंगे 1000 के साथ में तो यहाँ जागा 6480 पीछे 30 है 30 लगा दो इतना पानी इसमें टोटल अविलेबल है ठीक है इन वन डे consumed water एक दिन में कितना पानी consume होगा देखो वैसे एक आदमी एक दिन में यूज़ करता है 60 liter तो गाउं की population जो हम को लोनियों की population है 5400 तो multiply कर देंगे 5400 के साथ में तो यह निकल की आया 3,24,000 liter इतना पानी एक दिन में consume होता है तो number of day कितने दिन लगेंगे वो पानी को यूज़ करने में है number of day water of this tank is sufficient तो हमारे पास कितना पानी पड़ा हुआ है 64,80,000 divide करेंगे 3,24,000 का ठेक पीछे 30,30,30,30 cancel होगी 3,24,200,6,48 कितना आया 2 पीछे 0 है तो 0 रग जाएगी तो कुल मिला कि वो पानी हमारा 20 दिन तक चलेगा और इसी के साथ मेरा question number 67 यहाँ पे complete होता है उमीद करता हूँ student आपको question समय में आ गया होगा अगर आपके वुडियो अच्छा लगा तो वुडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और इस चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लें मिल तक लिए वुडियो में ओके बाइब थैंक यू